एनजे के सभी पार्टनर्सों का हार्दिक स्वागत है और स्वागत है Huzaifa Husain जी, जो कि हेड इक्विटीज है Pine Bridge Investments कंपनी के। हुजैफा जी, आपका स्वागत है एनजे के इस विशेष कार्यक्रम में। हमारा सबसे पहला प्रश्न आपके साथ यही होगा कि बजट जब आया, केंद्रीय अंदाज पत्र में काफ़ी उम्मीदें थी, आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कुछ ऐसा बनेगा ताकि हमारे पूरे देश के जो ग्रोथ है उसको बढ़ावा मिलेगा, स्टॉक मार्केट को बढ़ावा मिलेगा। और एक मानो या न माने, स्टॉक मार्केट एक देश के आर्थिक विकास की पाराशीशी है, ऐसा माना जाता है, ऐसा कहा जाता है, लेकिन ऐसा ज़्यादा कुछ हुआ नहीं। तो जो एक्सपेक्टेशन थी वो एक्सपेक्टेशन नहीं मीट होने के कारण या कोई भी कारण वजह से स्टॉक मार्केट जितना चलना चाहिए इतना चल नहीं रहा है। और अंदाज पत्र के बाद आ गई पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। तो पहले हम बजट की बात करते हैं, बाद में welcome to the political instability.
जी देखिए, अगर आप india का इकोनॉमी की ग्रोथ देखते हैं 2000 से, तो 2000 से लेके 2008 तक जो भी ग्रोथ आई थी वो ग्रोथ आई थी क्योंकि india बहुत कुछ इन्वेस्ट करता था। तो पहले जैसे 2000 में सौ रुपये में से 20-22 रुपये कंट्री इन्वेस्ट करती थी अपनी इकोनॉमी में। ये 2008 तक 22 रुपये से बढ़ के 30-35 रुपये तक पहुंच गई थी। तो जब आप अपनी कंट्री में वापस इन्वेस्ट करोगे तो ग्रो करेगी। जब 2008 में जब क्राइसिस हिट हुई तो उसके बाद जब सरकार ने टैक्स बेनिफिट दिया, नरेगा चालू किया, लोन वेवर किया, तो जो जितनी भी चीज़ें की वो सही थी उस टाइम पे, क्योंकि उस टाइम पे एक बहुत बड़ा एक्सटर्नल शॉक आया था कंट्री में, तो उसकी वजह से इकोनॉमी जब स्टेबलाइज हो गई। लेकिन वो जितने भी उन्होंने बेनिफिट्स दिए वो सब चीज़ कंजम्पशन को प्रमोट करते हैं, खर्चे को प्रमोट करते हैं। आप खर्चा कर दोगे, आपको पैसा मिलेगा तो आप खर्चा कर दोगे। तो 2008 से लेके 2013 तक हिंदुस्तान में सभी लोगों ने खूब सारा कंज्यूम कर दिया, और जब आप कंजम्पशन ज़्यादा करते हो तो आप सेविंग कम करते हो। तो आप, आपके पास जो भी आपकी आमदनी है, आप इधर उसको खर्चा कर दोगे या उसको बचाओगे, आप दो ही चीज़ कर सकते हो। तो जब आप खर्चा करने ज़्यादा कर, खर्चा ज़्यादा करने लगोगे तो आप बचाने कम लगोगे। जब आप कम बचाओगे तो कम बैंक में पैसा जाएगा, कम म्यूचुअल फंड को आप पैसा दोगे, कम इंश्योरेंस कंपनी को पैसा दोगे। और जब इन लोग के पास पैसा नहीं रहेगा तो ये आगे कंपनीज को कम देंगे, और जब कंपनीज को कम पैसा मिलेगा तो कंपनीज कम इन्वेस्ट करेगी। तो इसकी वजह से हालांकि इकोनॉमी इनिशियली स्टेबलाइज हो गई थी, लेकिन वो structural problem of low investment वो रह गया। तो हमारी ये उम्मीद और सबकी, हमारी, आप अगर इकोनॉमिक सर्वे भी पढ़ोगे एक दिन पहले जो बजट से आता है उसमें भी बहुत क्लियरली लिखा हुआ है कि सरकार को अगर india को ग्रो करवाना है तो ये इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ावा दे। तो बजट में हमारी उम्मीद भी वही थी कि बजट ऐसा कुछ करे जो सेविंग्स को इंक्रीज़ करे, जो इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करे और जो कंजम्पशन को कम कर दे। क्योंकि अगर आप कंज्यूम करते जाओगे तो आ, थोड़ी देर के बाद क्या होगा कि आपके पास बनाने की क्षमता ख़त्म हो जाएगी। जब क्षमता कम हो जाएगी तो आप इंपोर्ट करने लगोगे। तो जब आप इंपोर्ट कर रहे हो तो किसी और देश का फ़ायदा कर रहे हो, खुद का फ़ायदा नहीं कर रहे हो। तो जब गाड़ियाँ बनाने की क्षमता ख़त्म हो गई तो आप गाड़ी बाहर से मंगवाओगे। तो वो हिंदुस्तान जैसे देश में हम दुनिया का सामान कंज्यूम नहीं कर सकते, हम बना के बेच सकते हैं, लेकिन अगर हम दुनिया का सामान कंज्यूम करने लगेंगे तो हमारा नुकसान हो जाएगा, रुपी गिर जाएगा, current अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाएगा, बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बजट ने, अच्छा, before I go into the budget, but आप ये भी ध्यान रखना चाहिए कि बजट एक फाइनेंस ऑफिसर, फाइनेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट है, वो सीएफओ है india का, तो उसके हाथ में हर चीज़ नहीं होती है, वो सिर्फ पैसे का रखवाला है, लेकिन वो फिजिकली जाके अप्रूव एनवायरमेंटल क्लियरेंस तो दे नहीं सकता कोई प्रोजेक्ट का। तो understanding the constraints in which the finance minister operates, उसके बेसिस पे अगर आप देखते हो तो उन्होंने थोड़ा बहुत सेविंग्स को प्रमोट करने की कोशिश की, डिप्रिसिएशन ज़्यादा बढ़ा दिया कि कंपनी इन्वेस्ट करे, तो छोटी-छोटी चीज़ें उन्होंने की। अब जैसे सेल फ़ोन, india में फ़ोन्स नहीं बनते, तो फ़ोन जब आप इंपोर्ट कर रहे हो तो उसकी महंगाई बढ़ा दी कि इंपोर्ट ड्यूटी लगेगा। तो उन्होंने जितना हो सके उनके दायरे में कर सकते उन्होंने किया। अभी जैसा प्लान एक्सपेंडिचर को बढ़ाया, प्लान एक्सपेंडिचर जनरली इन्वेस्टमेंट्स होते हैं तो उसको बढ़ाया, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को कम किया, सब्सिडीज़ को कम करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो उनसे जितना बन पड़े हमारे हिसाब से उन्होंने किया है। हाँ, अब उससे मरीज़ ठीक होगा कि नहीं ये अलग क्वेश्चन है। तो मरीज़ तो है तो आपके पास, तो अब उसके बाद जब मार्केट का रिएक्शन अगर हम देखें उसके तोल में, तो मार्केट का ये कहना है शायद this is not enough medicine. जो बीमारी है और आपने जो मेडिसिन दी है शायद ये दोनों आर नॉट अप्रोप्रिएट, तो आगे चल के आपको शायद और कुछ करना पड़े, इतने से हो नहीं रहा जो होने है। तो इसीलिए आई थिंक मार्केट थोड़ा नेगेटिवली रिएक्ट कर रहा है।
राइट पार्टनर्स, हम बात कर रहे हैं Huzaifa Husain जी से जो हेड इक्विटी है prime Pine Bridge investment company के। हुज़ैफा जी, आपने जो पूरा बात बताया, तो अब बात करते हैं पोस्ट बजट की जो परिस्थिति आज यहाँ पर खड़ी हुई है। हम जब बात करें तो 21 मार्च 2013 का समय है और मार्केट कौन से दिशा में जा रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा है। जा रहा था अच्छा जा रहा था, लेकिन अचानक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी या कुछ भी कारण की वजह से ये हो पाया। तो इसकी वजह से जो एक वातावरण बना था, एक विश्वास का वातावरण बना था, वो वातावरण टूट गया। तो ये तो एक चैलेंज हुई। अब आगे इन दिनों में आप डोमेस्टिक चैलेंजेस कौन-कौन से देख रहे हैं और इंटरनेशनल चैलेंजेस स्टॉक मार्केट के सामने, देश के सामने आप देख रहे हैं, ये हमारे दर्शकों को बताएं।
जी, देखिए, आप अगर न्यूज़पेपर खोलते हैं तो बहुत सारी चीज़ लिखी रहती है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं india में, क्लियरेंस नहीं मिलता, एनवायरमेंटल क्लियरेंस, ज़मीन चाहिए तो ज़मीन नहीं मिलती फैक्ट्री बनाने के लिए, कभी लेबर का प्रॉब्लम हो जाता है, कभी पैसा बहुत महंगा होता है तो इंटरेस्ट रेट का प्रॉब्लम होता है। लेकिन हमारे हिसाब से ये सब चीज़ें इंग्लिश में जैसा बोलते हैं सिम्टम्स है, यानी ये जब जब आदमी को बुखार होता है तो बुखार इज़ नॉट द डिजीज़, कोई और चीज़ हो रही है जिसकी वजह से बॉडी फाइट कर रही है और उसका रिजल्ट इज़ अ बुखार, तो वो जो चीज़ हो रही है उसको अटैक करो आप। तो ये जो जितनी भी ऊपर की चीज़ें दिख रही है अपने को, ये सब सिम्टम्स है। इसका हमारे हिसाब से the most important problem which India has today is कि अपने पास एनर्जी नहीं है। एनर्जी एनर्जी माने कोयला, तेल, नेचुरल गैस या एनी अदर फॉर्म। ये जो चीज़ होती है ये कोई भी इकोनॉमी ग्रो करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। बिना इसके, अब इसका आप इलेक्ट्रिसिटी बनाओ, इसका आप पेट्रोल डीजल बना के गाड़ी चलाओ, या इसको आप बर्न करके फर्नेस में जलाओ, या जो भी करना है आपको करो, बट बेसिकली ये आपका सोर्स ऑफ ग्रोथ है और बिना इसके आप कभी भी अपनी इकोनॉमी को फास्ट ग्रो नहीं कर सकते। तो ये बेसिक इशू है। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है, india आज इतना बड़ा है कि India is now the fourth largest consumer of energy in the world. तो वी आर वेरी बिग। तो हमारे पास थोड़ा भी ग्रोथ आता है तो पूरे सिस्टम में उसका इम्पैक्ट पड़ेगा, दुनिया भर के सिस्टम में। अच्छा, अब उसमें अगर कोयला लेते हैं अपन, हिंदुस्तान के पास थर्ड लार्जेस्ट रिजर्व्स है कोयले के। 2005 या 6 तक हमने कभी कोयला इंपोर्ट किया ही नहीं था। आज हम नियरली टनेज में 20% करते हैं और एक्चुअल एनर्जी टर्म्स में 30 टू 40% हम इंपोर्ट कर रहे हैं। इतना डिपेंडेंस हो गया अपना बाहर के देशों पे कि कोयला इंपोर्ट करने पे। तो ये तो कोयले की बात हो गई। जहाँ ऑयल ऑयल की बात है, ऑयल तो अपने पास शायद जितना अपने को चाहिए उसका एक तिरछाई हम खुद बनाते हैं, दो तिरछाई हम इंपोर्ट करते हैं। अब ये ऑयल का प्राइस अगर 2000 में देखो तो 10-12 रुपये डॉलर था, आज वो उठ के एक सौ, एक सौ नौ, एक सौ दस हो गया। तो अब बिना ऑयल के तो आप गाड़ी चला नहीं सकते, तो आपको और ऑयल चाहिए, तो और इम्पोर्ट करते जाओ आप। अच्छा, ये ऑयल की बात हो गई। अब आप नेचुरल गैस की देखो, जहाँ तक नेचुरल गैस का सवाल है, यहाँ पे india के पास कुछ रिजर्व्स थे लेकिन वो कम पड़ गए, तो हम काफ़ी गैस अभी इंपोर्ट करते हैं और गैस का जो भाव होता है वो ऑयल के प्राइस से लिंक्ड होता है। तो आप गैस इंपोर्ट करो या ऑयल इंपोर्ट करो, वो भाव for the same energy terms वो सेम हो जाता है। अब इस सिचुएशन में क्या होता है, जब भी आपको जीडीपी को ग्रो करना है, पाँच टका से ग्रो करना, तो आपको एनर्जी को भी पाँच टका से ग्रो करना पड़ेगा। और ऑलरेडी आप काफ़ी बड़े हो सिस्टम में, तो आइदर आप डोमेस्टिकली निकालो एनर्जी या आप बाहर से लाओ।
अब india में अगर आप देखते हो कि ये स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, वो स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, ये क्यों नहीं है? क्योंकि उतना कोयला है ही नहीं। प्लांट है, पावर प्लांट खड़ा है, लेकिन पावर प्लांट में ना कोयला कम पड़ रहा है या गैस कम पड़ रही है। आज आप इलेक्ट्रिसिटी बिल देख लो अपने, तो कम भी हो गया और भाव भी बढ़ गया। क्यों बढ़ गया? पहले आप कोयला अपने घर से निकालते थे, यानी अपने कंट्री में से निकालते थे। आज कोयला आप इंपोर्ट करते, जब आप इंपोर्ट करते वो कोयला दो या तीन गुना महंगा होता है। तो आप और हम आज इंपोर्टेड एनर्जी से ये देश चलाने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर प्रॉब्लम क्या होता है, जब आप सस्ती एनर्जी यूज़ कर रहे थे, आपकी जितनी इनएफिशिएंसीज थी सिस्टम में, जैसे आपका पावर में लॉस होता है, पुरानी गाड़ियाँ लोग चलाते हैं या जो भी है, तो आपको उतना फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि एनर्जी सस्ती है। लेकिन जब एनर्जी आप बाहर से मंगा रहे हो तो तो बहुत महंगी एनर्जी आ रही है। और उसके साथ अगर आप देखते हो india में T and D losses thirty percent है, तो आप वो एनर्जी जो ग्लोबली प्राइज्ड है india के इनएफिशिएंट सिस्टम में आप डालोगे और उससे कोई चीज़ बनाओगे और उसको आप बोलोगे कि this will now be we are will be export competitive, तो तो हो ही नहीं सकती ना, तो हो ही नहीं सकती। तो और अगर मैंने, मैं तो इतना हिस्ट्री का स्टूडेंट नहीं हूँ, बट आप अगर दुनिया में जितनी लड़ाई ये सब होती है, ये सब इसीलिए होती है क्योंकि एनर्जी चाहिए, क्योंकि हर कंट्री को एनर्जी चाहिए। बिना एनर्जी के तुम जैसे खा आदमी को खुराक चाहिए, कंट्री को एनर्जी चाहिए, सेम चीज़ होती है। तो हमारे हिसाब से जब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, हिंदुस्तान में आपको ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते रहेगा। क्योंकि कभी एनर्जी अगर, अगर मान लीजिए आज ऑयल का भाव सिक्सटी हो जाता है कोई भी कारण से, आप सडनली देखेंगे मार्केट एकदम तेज़ी से चले जाएगा, और अगर ऑयल का भाव डेढ़ सौ हो जाता तो तो मार्केट और गिर जाएगी। तो आपने क्या किया, आपने आपको इंसुलेट नहीं किया, you are totally dependent on. तो आज की डेट में जब तक हिंदुस्तान में कोई नीति ना बने कि भैया कोयला निकालो, जितना कोयला उतना तो निकालो, कोई नीति ना बने कि भाई ऑयल कहाँ से आप लाओगे, कौन से देश से लाओगे, किस भाव पे लाओगे, गैस कहाँ से लाओगे, है अपने पास कोई ऐसे रिजर्व्स जो अभी तक नहीं मिले अपने को। जैसे अभी रिलायंस का Krishna Godavari D six reserve है, <clears throat> वो डिस्कवर हुआ था इस सेंचुरी में, बट वो था सालों से था, ऐसा नहीं कि कभी भी नहीं था, बट हमने उसको अभी रियलाइज़ किया। शायद ऐसे कोई और <clears throat> रिजर्व्स होंगे india में जो आज तक नहीं निकले, तो उस उसको आप वो एकरेज को दो कंपनीज को एक्सप्लोर करने के लिए। बट then फिर कंपनी का ये कहना है कि हम तो कर तो देंगे, लेकिन जो निकलेगा उसका क्या भाव। तो आज आपको उसकी प्राइसिंग डिटरमिन करनी पड़ेगी कि अगर if they succeed and the gas comes out then what price will you pay them. तो एक प्राइसिंग का एंगल आ गया। तो जब तक ये एनर्जी बास्केट अपनी सिक्योर नहीं होती है और ये नहीं होती है, आप इकोनॉमी में ये ऊंच नीच देखते रहेंगे। तो हमारे लिए If I can be honest, बाकी सब problem are all linked to this basic problem. So our energy security needs to be first looked at and ensure that we are secure in our energy terms. Once we are there, then the remaining things as a democracy will manage. But first get this equation right. तो ये
राइट, आपने सब कुछ बताया। एक, मैं एक ऐड करना चाहता हूँ प्रश्न कि इंटरनेशनल चैलेंजेस में आप क्या-क्या देखते हैं? एक वक्त था जब यूरोजोन के बारे में हम सभी लोग सोचते थे, आज भी शायद यही एक रीज़न हो सकता है हमारी तकलीफ़ों का। तो ये स्टेबिलिटी ऑफ इंटरनेशनल सिचुएशन हमारे मार्केट पे या हमारी इकोनॉमी पे कितना इफेक्ट डाल सकती है?
एक्चुअली uh, हमारा व्यू हर वक्त इसके बारे में थोड़ा अलग था मार्केट के व्यू से। india काफ़ी हद तक um, खुद की कंट्री है, हमको इतना फ़र्क नहीं पड़ता दुनिया में क्या हो। हमको फ़र्क पड़ता है जब हम जो चीज़ इंपोर्ट करते हैं उसका भाव बढ़ जाता है। तो अभी जैसा ऑयल, अगर दुनिया अच्छा करती है तो ऑयल का भाव बढ़ता है, ऐसा कहना, ऐसा लोग मानते हैं। तो जब वो होता है तो हमको तकलीफ़ होती है। तो 2009 में जब ऑयल का प्राइस गिर गया था तो india को एक्चुअली फ़ायदा हुआ था। हाँ, ये एक बात है। दूसरी बात है कि हम क्या एक्सपोर्ट करते हैं। अभी टेक्नोलॉजी जो एक्सपोर्ट होती है वो थोड़ा बहुत जीडीपी से लिंक्ड है, बट बहुत कुछ उसका बेसिक टेक्नोलॉजी है जो हम काम या मेंटेनेंस वर्क करते ये करते हैं, तो वो तो चालू ही है। फार्मास्यूटिकल्स करते हैं जिसका कोई इकोनॉमी से कोई कनेक्शन है नहीं। तीसरी चीज़ अभी पिछले कुछ सालों में हुई है, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपोर्ट्स चालू किए। गाड़ी बनती है यहाँ पे, जैसे हुंडई कंपनी है उसकी गाड़ी बनती है चेन्नई में, वहाँ से वो एक्सपोर्ट होती है। तो यूरोप में जो गाड़ियाँ दिखती है आपको कुछ हद तक वो हिंदुस्तान में बनी है। लेकिन आज अगर तमिलनाडु में इलेक्ट्रिसिटी के प्राइस इतने ज़्यादा हो जाएँगे तो क्या वो कंपनी बना पाएगी और गाड़ियाँ? तो इंटरनेशनल अपने लिए ये प्रॉब्लम। अच्छा, इंटरनेशनल का एक फ़ायदा ये है कि दुनिया भर में इंटरेस्ट रेट्स बहुत कम है आज भी, और india में इंटरेस्ट रेट्स काफ़ी ज़्यादा है। तो वो पैसा आज एक घर ढूंढ रहा है जहाँ उसका रिटर्न बन सकता है और हम वो पैसा को अट्रैक्ट कर सकते हैं। लेकिन वो पैसा जब आएगा, कुछ हद तक तो आया है, दिसंबर जनवरी में खूब पैसा आया, बट वो पैसा आएगा अगर उनको दिखे कि हमारी इकोनॉमी अच्छा करे और दूसरा करेंसी डिप्रिशिएट ना हो, क्योंकि अगर इंटरेस्ट रेट अच्छा है और करेंसी डिप्रिशिएट हो गई तो मेरे लिए इंटरनेशनली अगर मैं सब चीज़ को एक साथ देखूँ तो 2008 और 2000, 2008-9 और 2013-14 का देखता हूँ तो एक तो है US is now in a much better shape, ये तो सबको दिखता है कि यूएस अच्छा है। यूरोप में है थोड़े प्रॉब्लम, बट मेरे ख्याल से वो most of those problems are not so big कि वो पूरा सिस्टम कोलैप्स है, क्योंकि Europe is still a rich nation. अब उनका क्या, they are in many nations, तो वो नेशंस मिलके कैसा अपना प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे is a bit of a challenge compare to United States which is just one nation. तो यहाँ पे क्या यूरोप में फिस्कल पॉलिसी जो आपकी जो बजट कहलाता है वो हर देश अपना अपना बनाता है, लेकिन जो करेंसी प्रिंट होती है वो एक ही जगह होती है यूरो की। Otherwise in every nation you have both the political and the monetary, the fiscal and monetary together in one nation. अब यहाँ ये दोनों सेपरेट है तो कभी-कभी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। But having said that, euro का जितना प्रॉब्लम डेढ़ साल पहले था और अभी है, अभी थोड़ा बेटर है। चाइना लास्ट ईयर थोड़ा ठंडा था, अब वो भी ऊपर हो गया। तो मेरे ख्याल से एक्सपोर्ट के लिए India is now better off, कि जो भी थोड़ा डिमांड गिर गया था वो शायद वापस रिवाइव हो जाएगा। तो एक्सपोर्ट में India is better, should be better off, at least demand side में। पैसा अट्रैक्ट करने के लिए उनके इंटरेस्ट रेट्स अभी भी लो है, तो हम अभी भी अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो to me international issues are no longer the big thing.
Right, और इसीलिए इंटरनेशनल मार्केट अभी भी काफ़ी हद तक स्टेबल भी हो चुका है, जो हम हमारे देश के लिए फ़ायदा भी हो सकता है। अब सवाल ये उठता है हुज़ैफा जी की रिफॉर्म्स की बात हम थोड़ा वापस करते हैं, क्योंकि जब केंद्रीय अंदाज पत्र पेश हुआ तो बजट में जब चिदम्बरम जी ने अपना वक्तव्य शुरू किया तब लगता था कि वो शायद ट्वेंटी ट्वेंटी खेलेंगे, लेकिन पूरा जब वक्त प्रवचन खत्म हो गया तो न तो उन्होंने कुछ अच्छी गेंद डाली, न तो अच्छी बैटिंग की, न तो अच्छी फील्डिंग की, ऐसा हम सबको महसूस हुआ। डाइवेस्टमेंट के बारे में हम जान सकते थे कि भाई रिफॉर्म्स होने की शक्यता थी, लेकिन नहीं हुआ। आपने बिल्कुल सही बताया कि रिकरिंग एक्सपेंडिचर कम करने की बात है, प्लान एक्सपेंडिचर बढ़ाने की बात है, ये सब बातें रिफॉर्म्स के जरिए हो सकती थी, लेकिन अब रिफॉर्म्स में इतना ज़्यादा बाधा आ सकती है because of the political instability. Election कभी भी आ सकता है और इलेक्शन के बाद कौन सी सरकार आएगी वो तो किसी को पता नहीं है, वो कितना अडॉप्शन करेगी पूरे जो आगे के जो बातें थी उसका, तो इसके हिसाब से रिफॉर्म्स में शायद बाधा आ सकती है। आप क्या मानते हैं और क्या क्या रिफॉर्म्स हो सकता है, होने होना चाहिए हमारे देश की आर्थिक प्रगति के लिए?
देखिए, आप दो क्वेश्चन पूछे आपने। एक तो आपने बोले कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी से कितना फ़र्क पड़ेगा, दूसरा आपने पूछा है कि क्या हमारे, हम क्या चाहते हैं सरकार से। तो पहले जहाँ तक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, आ, मैं मेरे को मैं हम लोग पॉलिटिक्स इतना मेरे को समझता नहीं है, बट कोई भी देश में जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होती तो ग्रोथ नहीं आ सकती है ना। वो तो ऑब्वियस है कि it's a it's an economy which is build in the politics, तो ये पॉलिटिशियंस ही चलाते हैं। तो हाँ, स्टेबिलिटी आए।
अब जो ये इंसिडेंट हुआ है कि डीएमके ने बोला है कि हम वी पुल आउट, इससे कितना executive functioning of the government will get affected is the question. <clears throat> अभी तक तो ऐसा लगता नहीं कि कोई फ़र्क पड़ा है। जहाँ तक लेजिस्लेचर का सवाल है तो अभी अगर बजट पास हो जाता है तो वहाँ पे भी कोई बाधा नहीं है। बट आप ये भी देखिए, कोई किसी ने कम, किसी पार्टी ने अभी तक ये नहीं बोला है कि इलेक्शन बुलाओ, तो which means हमारे हिसाब से for the time being the government is stable. हाँ, बट हाँ, ये तो एनीवे एक साल की बात है, अगले साल तो इलेक्शन होंगे ही होंगे 2014 में। तो 2014 में इलेक्शन होंगे तो हमारा ये मानना है कि जो इम्पोर्टेंट मिनिस्ट्रीज़ है वहाँ पे स्टेबिलिटी रहे, वहाँ पे रिफॉर्म हो, वहाँ पे गवर्नमेंट जो कंज्यूमर है, जो प्रोड्यूसर है, इनको बुलाए, बिठाए, समझाए, अंडरस्टैंड करें। ये सब फाइनेंस मिनिस्टर नहीं कर सकते। फाइनेंस मिनिस्टर जैसा मैंने बोला वो पैसे का रखवाला है, बट पावर मिनिस्ट्री में क्या इश्यूज हैं वो तो पावर मिनिस्टर की जिम्मेदारी है, या रोड्स में क्या है रोड मिनिस्टर। तो ये सब ministries now need, need to look back and see what they have to achieve and ensure that they achieve that. तो stiff target by the prime minister to the minister कि भाई अब आप इसमें ग्रोथ ला के दिखाओ। तो उस बेसिस पे हम चाहते हैं कि स्टेबिलिटी आए। हम भी ये मानते हैं कोई भी आए इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमको ये चाहिए जो भी आए वो इससे आए कि ग्रो करे, क्योंकि बिना ग्रो करे हिंदुस्तान में सिर्फ नुकसान ही नुकसान है। क्या रिफॉर्म चाहिए? जैसा मैंने बोला सबसे बड़ा रिफॉर्म तो यही है कि कुछ ना कुछ करके आपको एनर्जी आप लाओ, एफिशिएंट बनाओ सिस्टम को, तो जितनी एनर्जी है उतना आप अच्छे से यूज़ करें। बट एक और एक एंगल है, अभी क्या पिछले 10-12 साल में आपने देखा होगा, पहले सब डिसीजन मिनिस्टर्स ले, मिनिस्ट्री लेती थी, अब डिसीजंस रेगुलेटर लेता है। तो ये रेगुलेटर एक और एक लेवल आ गया। अब कभी रेगुलेटर जनरली के पास दो ऑब्जेक्टिव होते हैं। एक होता है कि वो इंडस्ट्री में बढ़ावा दे, इंडस्ट्री को बड़ा करे, ग्रो करे। दूसरा होता है कि जो कंज्यूमर है वो इंडस्ट्री का, उसका नुकसान ना हो, तो उसको प्रोटेक्ट करें। तो ये दो चीज़ होती है। अब ये देखा गया है कि कभी-कभी रेगुलेटर ग्रोथ की बात करता है, कभी-कभी रेगुलेटर इसकी बात करता है। मेरे हिसाब से हर रेगुलेटर शुड रियलाइज वो मिडिल पाथ क्या है, और हर चीज़ सिर्फ प्राइस कैप करने से कम नहीं हो जाती है। अब जैसे टेलीकॉम आप देखोगे तो टेलीकॉम में कोई भी प्राइसिंग नहीं है, लेकिन आज हिंदुस्तान में सबसे कम टैरिफ आते हैं। क्यों? क्योंकि कंपटीशन है। तो रेगुलेटर कंपटीशन बढ़ा है, सर्विस क्वालिटी के बारे में बात करें, बट जहाँ वो रेगुलेटर कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में जाके बोलेगा कि भाई तुम यही भाव चार्ज करो, यही करो और वो करो, उससे क्या होता है कॉन्फिड कॉर्पोरेट का कॉन्फिडेंस गिर जाता है। और जब गिर जाता है तो इन्वेस्ट करना बंद कर देता है। आपने बहुत अच्छे से बोला कि आपने अच्छा टर्म यूज़ किया, कॉन्फिडेंस जो है, विश्वास, क्योंकि अगर मैं सौ करोड़ की फैक्ट्री लगा रहा हूँ तो उस, वो फैक्ट्री में से जो सामान निकलेगा उसका क्या भाव होगा उसी बेसिस पे लगाऊंगा। अगर कल को कोई आके मेरे को बोलेंगे नहीं भाई आप दस रुपये के बदले पाँच रुपये में बेचो, तो मैं सौ करोड़ क्यों लगाऊँ मैं अपना पैसा। तो आज वो एक खौफ बैठ गया लोगों में कि मैं करूं कि ना करूं। तो हमको ये चाहिए कि वो जो रेगुलेटर्स हैं, और हर मिनिस्ट्री में बहुत सारे रेगुलेटर्स आ गए अभी, हर हर रेगुलेटर को बहुत क्लियरली मिनिस्ट्री बता दे भाई तुमको ये ये करना पड़ेगा, फिर आप जाके करो। अगर ये हो जाता है, क्योंकि india में इतने अच्छे माने ब्यूरोक्रेसी और जो नॉलेज है, नॉलेज बेस है वो काफ़ी अच्छी है। ऐसा नहीं कि चैलेंज है क्योंकि 120 करोड़ लोग भी है तो उन सबको लेके चलना बहुत डिफिकल्ट है, बट सॉल्यूशंस है, बट वो सॉल्यूशंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। तो क्या india के पास एक स्ट्रेटेजी है आज कि हम कैसा ग्रो करें? तो जो भी सरकार आए या ये सरकार के साथ भी हम ये चाहते हैं कि वो सरकार आए और वो स्ट्रेटजी बताए कि ये स्ट्रेटेजी है और हम ऐसा ऐसा ग्रो करेंगे। जब वो सरकार का प्राइम मिनिस्टर बता दे ये स्ट्रेटेजी, तो हर रेगुलेटर, हर मिनिस्टर, हर स्टेट गवर्नमेंट, हर वो आदमी जो पूरे चेन डिसीजन मेकिंग में सबको मालूम है कि जब डिसीजन लेना है तो क्या इंपॉर्टेंट है, वो उन्होंने जो बोला उस हिसाब से पूरा सिस्टम चलता है। तो
राइट, आगे बढ़ते हैं। 2008 में जो भी घटनाएं हुई, इसके बाद 2013 तक की अगर हम बात करें तो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में जो विश्वास का वातावरण होना चाहिए नहीं है। जब भी पैसा लगाते हैं पैसा कम होता जा रहा है। तो नेचुरली एसआईपी का एक माहौल बना था, एसआईपी में भी यही हुआ, पैसा नहीं बने। तो क्यों किसी को हम ये एडवाइस करें कि म्यूचुअल फंड में आप पैसा लगाओ?
जी, ये this is a very important question. इसका कोई राइट आंसर नहीं है। तो देखिए, पहले let's understand the challenges. Mutual fund industry क्योंकि एक ओपन एंडेड इंडस्ट्री है, ओपन एंडेड इंडस्ट्री की तरह काम करता है, जब इसमें पैसा बनता है लोग और पैसा देते हैं। तो अनफॉर्चुनेटली because of that सबसे ज़्यादा पैसा आपको पीक पे आता है। तो 2008 अगर आप देखेंगे तो जब पूरा मार्केट कैपिटलाइजेशन 2008 में पूरे india का जो था वो 160 परसेंट ऑफ द जीडीपी था, वो रहना चाहिए 100 परसेंट। तो 2007 के आखिरी में जब जो भी पैसा दे रहा था वो सौ रुपये की चीज़ 160 रुपये में ख़रीद रहा था। तो चाहे उसके बाद india अच्छा करे या बुरा करे, वो साठ रुपये जो आपने प्रीमियम दिया वो तो उतना तो नुकसान होगा ही होगा आपका। अब आइदर वो इमीडिएट करेक्शन हो जाएगा या वो टाइम वैल्यू ऑफ मनी के तौर से निकल जाएगा। तो तो मैं मानता हूँ कि 2008 is not necessarily the best time to start the calculation because जिसने भी उस टाइम पे डाला वो क्यों डाला मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर सकता। बट अगर आप उस उस पार्ट हटा दोगे, अभी जैसा when we reach say end of this year आपका फाइव ईयर रिटर्न बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि 2008 के सितंबर के बाद तो मार्केट गिर गई थी, तो वही फाइव ईयर रिटर्न जो अभी ख़राब दिख रहा है वो एकदम अच्छा हो जाएगा। तो it is all a question of timing. क्या कोई इंसान ये टाइम कर सकता है? नहीं कर सकता, किसी के पास भी ये कोई टूल्स ही नहीं टाइम करने के लिए। इसीलिए म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री दुनिया में हर आदमी ये बोलता है कि कैपिटल मार्केट प्रोडक्ट में the best way to go in is small small steps. But हमने ये नोटिस किया है कि वो स्मॉल स्मॉल स्टेप्स में भी लोग डिसीजन लेते हैं कि कब डाले और कब ना डाले। अब पॉइंट ये है कि आप फिर फिर वो स्मॉल स्मॉल स्टेप्स नहीं हुआ ना। अगर आप कंटिन्यूसली कंटिन्यू करते हैं अपना एसआईपी तो ऐसे टाइम आएँगे जब मार्केट बहुत महँगा हो जाएगा, वो वाला एसआईपी पे शायद पैसे ना बने, बट ऐसा भी टाइम आएगा जब मार्केट बहुत सस्ता हो जाएगा। लेकिन अगर आपने एसआईपी उस टाइम पे बंद कर दी नेगेटिव रिटर्न देख के, तो फिर आपका आगे नुकसान हो जाएगा। <clears throat> तो लोग, बहुत लोग, मैंने इतने एनजे प्रेजेंटेशंस किए हैं, सबने मेरे से पूछा है तो किस टाइम फ्रेम से हम बेचे, एक, तीन, पाँच, अब लोग बोलते हैं दस साल। तो मेरा ये मानना है, और शायद मैं मैं अकेला हूँ इस बात में, कि कोई टाइम फ्रेम नहीं होता है। जब आप प्रॉपर्टी ख़रीदते हो, आप क्या ये सोच के ख़रीदते हो कि मैं एक साल बाद बेच दूँगा, तीन साल बाद, पाँच साल बाद, दस साल बाद, क्या सोच के ख़रीदते हो आप प्रॉपर्टी? जब आप सोना ख़रीदते हो, क्या आप सोचते हो मैं छः महीने में बेच दूँगा? तो फिर जब आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हो तो क्यों ये टाइम की बात आती है? आप जब स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप किसके लिए इन्वेस्ट कर रहे हो? आप वेल्थ क्रिएशन के लिए कर रहे हो। दस साल के बाद, अगर आप दस साल के लिए भी खरीद रहे हो तो दस साल के बाद क्या होगा? मैं तो ये बोलता तो उसके बाद फिर क्या करूँगा? अगर आप कमा रहे हो दस साल बाद तो फिर क्या होने वाला है? तो क्यों ये अपने टाइम फ्रेम की बात करते हैं? इससे अच्छा आप इन्वेस्ट करो। क्यों? <clears throat> क्योंकि जब आप कंपनीज की इक्विटी खरीदते हो तो देश का जब भला होता है तो कंपनीज का भला होता है और आपको उसका फ़ायदा होता है। अगर अगले साल ही आपके पैसे बन गए तो खुश, और नहीं बने तो कभी ना कभी आगे चल के बन जाएँगे। ऐसा तो नहीं कि हिंदुस्तान ख़त्म हो जाएगा, तो कभी ना कभी किसी ना किसी टाइम पे बनेगा, ना आप जानते ना मैं जानता हूँ। तो क्यों इस बात करें कि पाँच साल में बनेगा या दस साल में बनेगा? ये इन्वेस्टर के लिए थोड़ा डिफिकल्ट है, क्योंकि बीस साल से शायद म्यूचुअल फंड हर वक्त कोई टाइम फ्रेम के साथ ही बिका है। बट मेरा ये मानना है कि ये ऐसा मत सोचिए, इसको ये सोचिए कि वेल्थ क्रिएशन है।
इसका कोई टाइम नहीं होता है। ये जब होने का जब होगा। आप अपना एसआईपी करते रहिए। जब एसआईपी कर रहे हैं हाँ आप ये प्लानिंग करिए कि वो एसआईपी अगर कोई भी कारण से अगले पाँच साल में रिटर्न नहीं देता तो भी वो इन्वेस्टर का standard of living should not be hurt. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि मैंने कभी किसी लोगों से सुना हूँ कि एसआईपी करो और इतने साल बाद तो पैसा बन ही जाएगा और अगर कोई मेडिकल प्रॉब्लम होगा तो हम वो पैसा निकाल के यूज़ कर लेंगे मेडिकल इमरजेंसी, या हम ये पैसे से हमारे बच्चे को यूएस भेज देंगे, या हम ये पैसे से किसी की शादी करवा देंगे, या हम ये पैसे से घर खरीदें। ये सब प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि जहाँ आपने ये सब चीज़ करा तो कोई ना कोई टाइम फ्रेम डाल दिया आपने, और क्या अगर दस साल बाद नहीं बने उतने पैसे तो क्या आप अपने बच्चे की शादी नहीं करोगे? तो आपको अगर अपने बच्चे की शादी करना है तो शायद इक्विटी में मत आइए, आप कहीं और जाइए और उतना सेव करिए कि फिक्स्ड इनकम प्रोडक्ट में आपका उतना बन जाए, और उसके बाद भी अगर आपकी कोई सेविंग्स बचती है वो इक्विटी में डालिए। और अगर इक्विटी तीन साल में बहुत अच्छे रिटर्न देता है तो बहुत अच्छा, फिर आप वो फिक्स्ड इनकम एलोकेशन कम कर लीजिए, रादर देन अज्यूमिंग कि दस साल के बाद पैसा बनेगा ही बनेगा। तो मेरा ये कहना है कि रिटर्न और टाइम ये दो चीज़ साथ में नहीं हो सकती। या तो रिटर्न मिलेगा या टाइम पे जो पैसा है उतना मिलेगा। दोनों चीज़ अगर जहाँ आपने जोड़ी कि आपको ये इक्विटी वैसा मार्केट नहीं है, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट है।
What is the best allocation of my own hundred rupee?
ये मैं बोल नहीं सकता क्योंकि इसमें बहुत सारे कैलकुलेशंस आते हैं, और ये शायद फाइनेंशियल एडवाइज़र, मैं तो मैंने ये कोर्स भी नहीं किया, बट अगर मैं आपको बहुत ही as a common sensical answer दे सकता हूँ तो सौ रुपये मैं मान रहा हूँ आपकी सेविंग्स है, यानी आप जो जो भी कमाते हैं, चार सौ रुपये कमाते हैं तो तीन सौ रुपये आपने खर्चा कर दिए, तो सौ रुपये आपकी बचत है। <clears throat> तो सबसे पहले तो मैं बोलूँगा कि क्या तीन सौ रुपये ज़रूरी है आपको खर्चा करना? क्या वहाँ पहले बचत कर सकते हो? ठीक है, तो पहले तो आप अपना कंजम्पशन वापस रिव्यू कर लो कि तीन सौ में से और बीस पच्चीस रुपये आपके बन जाए तो सौ का एक सौ पच्चीस हो जाएंगे आपके। स्पेशली अगर आपके पास कुछ साल और है कमाने के, उसके बाद आपको रिटायरमेंट प्लानिंग करनी है, तो पहले तो सौ को मैं बोलूँगा डेढ़ सौ तक आप घसीट लो। फिर वो डेढ़ सौ में आप सबसे पहले प्रोटेक्शन करो अपने आप को, Insurance, जैसे आपकी लाइफ इंश्योर करो, टर्म इंश्योरेंस ले लो आप, बहुत सस्ती होती है अभी आजकल, I don't know what the rate is but I am sure everyone knows कि टर्म इंश्योरेंस कर लो, मेडिकल इंश्योरेंस कर लो।
Insurance.
इंश्योरेंस को इन्वेस्टमेंट जैसा मत लो आप। इंश्योरेंस इंश्योरेंस जैसे आप गाड़ी का इंश्योरेंस करते हैं कि एक्सीडेंट होगा तो पैसा मिलेगा, नहीं तो पैसा नहीं मिलेगा, वैसा आप अपना टर्म इंश्योरेंस करो और मेडिकल इंश्योरेंस करो। फिर मैं मानता हूँ अगर आपके पास घर नहीं है तो घर खरीदो, और घर के लिए आप जो करना है, मॉर्गेज लेना, जो करना है आप करो <clears throat> खुद के घर के लिए, not as an investment, as a खुद का घर। जब आप ये तीन चीज़ कर कर देते हैं और अगर आपके पास कोई लोन बाकी है तो सबसे पहले आप उस जो सवा सौ या डेढ़ सौ रुपया बचा रहे हो उससे अपना लोन चुकता करिए, क्योंकि कुछ लोग लोन का पैसा इक्विटी में लगाते हैं, वो भी गलत है, क्योंकि फिर अगर इक्विटी में पैसा नहीं बनेगा और आपको सामने किसी को देना है तो जब आपका सब हो चुका हो फिर आप के जो भी आपके गोल्स हैं कि आपको हॉलिडे पे जाना है या आपको आपके बच्चे की शादी करवानी है या उसको स्कूल भेजना है, उसको कॉलेज भेजना है, या जो भी आपके दिमाग में, या आपको रिटायरमेंट में इतने पैसे तो चाहिए चाहिए, <clears throat> वो आप अपने एडवाइज़र के साथ बैठिए, वो अमाउंट लिखिए वहाँ पे, उस अमाउंट को बताएंगे अगर फिक्स्ड इनकम में डालेंगे तो कितना बनेगा, उतना पैसा आपका सेफ, उतना आप इंश्योर करिए कि वो पैसा वहीं जाए उस गोल के लिए। और इसके बाद अगर आपके पास एक रुपया भी बचता है सवा सौ में से, वो एक रुपया आप इक्विटी में डालिए। <clears throat> अब उसके बाद क्या होगा, अब आप बोलेंगे ये तो बहुत ही कंजर्वेटिव स्ट्रेटेजी हो गई, तो ऐसा तो इक्विटी में कोई डालेगा नहीं पैसा। सही है, मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि कोई टाइम का कोई भरोसा नहीं है और रिटर्न का भरोसा नहीं है टाइम के साथ। तो आपने एक रुपया डाला, अभी मान लीजिए अगले पाँच साल में मार्केट तीन गुना हो गई और आपकी आमदनी बढ़ गई, उस टाइम पे आपका फिक्स्ड इनकम एलोकेशन कम हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे रिटर्न्स ज़्यादा आ गई। ये तो आपने कभी कैलकुलेट ही नहीं की थी ना अपने इस पूरे उसमें, उसमें आपने इक्विटी से कोई रिटर्न ही नहीं करा। तो जैसे जैसे मार्केट में बूम आता है वैसा वैसा वो मनी आप डालोगे तो फिर उसके बाद आगे चल के आपका इक्विटी एलोकेशन बढ़ते जाएगा। तो इक्विटी मार्केट को कभी कभी कोई, I know most of you all don't do it, but कभी कभी लोग कसिनो जैसा ट्रीट करते हैं। ये कसिनो नहीं है, ये आपकी मेहनत का पैसा है, आपने बहुत मेहनत करके पैसा कमाया, इसको इस तरीके से मत गवाइए क्योंकि किसी ने फ़ोन करके बोला अभी मार्केट ऊपर जाएगा। इसलिए डालिए क्योंकि आपको भरोसा है हिंदुस्तान में, आपको भरोसा है कि over a long period of time इसमें पैसे अच्छे खासे बन जाएंगे, बट वो लॉन्ग पीरियड कितना लॉन्ग है और कितना शॉर्ट है किसी को नहीं मालूम। तो मेरे हिसाब से मेरा कॉमन सेंसिकल वे मैंने आपको बताया कि कैसे इन्वेस्ट करना।
Huzaifa जी, हम जानते हैं कि आप, आपकी कंपनी सेक्टर स्पेसिफिक नहीं बात करती है लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक बात करती है। एक तो उसका फंडामेंटल रीज़न मुझे जानना है कि ऐसा क्यों, और इस परिस्थिति में आप किसमें इक्विटी में अगर किसी को पैसा लगाना है तो कौन सी स्क्रिप्ट पर्टिकुलरली आप सिलेक्ट करोगे?
देखिए, हमारा ये मानना है कि हम ना मार्केट को समझ सकते, ना हम इकोनॉमी को इतनी अच्छी से समझ सकते कि हम प्रेडिक्ट करें। हम इस गेम में नहीं है कि हर महीने, हर तीन महीने, हर छः महीने, हर साल परफॉर्मेंस दिखाए मार्केट प्रेडिक्ट करके, क्योंकि जब छोटा टाइम पीरियड आप लोगे तो मार्केट का अपना उसूल होता है, वो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी पे नहीं जाता है। तो हम ये नहीं करते और ये हम मानते हैं और हम आपको क्लियरली बताते हैं कि हमसे ये नहीं होता है। <clears throat> जो आदमी मार्केट प्रेडिक्ट कर सकता वो शायद ये कर पाए, हम नहीं कर सकते। तो जब आप मार्केट प्रेडिक्ट नहीं करते कर सकते हो तो आप इन्वेस्ट कैसा करते हो, ये लोग हमसे पूछते हैं। उसका आंसर बहुत सिंपल है। मार्केट शॉर्ट टर्म में प्रेडिक्ट नहीं होता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में मार्केट वही रिटर्न देगा जो कंपनी रिटर्न देगी। तो अगर हमने कंपनी का लॉन्ग टर्म फ्यूचर प्रेडिक्ट कर सकते हैं और अगर हम वो मार्केट में रहे उस उतने टाइम तक, तो हमारा पैसा उतना ही बनेगा जितना कंपनी का बनेगा। ये तो बहुत सिंपल है। इसीलिए हम बहुत केयरफुल हैं। हम जब हमारा फंड किसी को बेचते हैं तो हम ये बोलते हैं भाई अगर आपको कोई भी ऐसा टाइम फ्रेम के लिए आपको आना है तो हमारे पास मत आइए, क्योंकि अगर आप उस उतने टाइम फ्रेम में आ जाएंगे तो शायद वो कंपनी का जो रिटर्न्स है वो मार्केट में नहीं आएगा। क्या हम कंपनी का फ्यूचर प्रेडिक्ट कर सकते हैं? फ्यूचर तो प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन कंपनी की स्ट्रेंथ प्रेडिक्ट कर सकते हैं। अगर कंपनी स्ट्रांग है और अगर वो कंपनी अच्छे से चल रही है तो सूनर देन लेटर ये कंपनी अच्छा करेगी। अगर एग्जाम्पल के तौर से अगर मैं लेता हूँ तो आज india का लार्जेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर आप लोग हो, एनजे। क्यों? मैं मैं आज अगर बैठ के यहाँ प्रेडिक्ट करूँ कि म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में अगले साल कितना एयूएम बढ़ेगा, उसके बाद कितना बढ़ेगा और उसके बाद कितना बढ़ेगा, क्या मैं कर पाऊँगा? क्या मेरे पास ऐसे कोई टूल्स है जो मैं कर सकता हूँ? नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, <clears throat> अब एनजे में नीरज भाई, जिग्नेश भाई से मिलूँ, मैं समझूँ उनकी स्ट्रैटेजी क्या है, मैं उनके फाइनेंशियल्स पढ़ूँ, मैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल स्टडी करूँ, मैं उनका मार्केट शेयर स्टडी करूँ। फिर मैं क्या कंक्लूड करूँगा कि चाहे मार्केट, चाहे एयूएम बढ़े चाहे घटे, एनजे अपना मार्केट शेयर बढ़ाएगा या घटाएगा, ये तो समझ में आ जाएगी मेरे को। तो अगर एनजे अपना मार्केट शेयर बढ़ाएगा या अगर इतना भी रखेगा तो जो भी ग्रोथ आएगी एनजे को उतने पैसे बन जाएंगे। तो इसी तरीके से instead of trying to predict क्या हो रहा, हम ये देखते हैं कि कौन सी कंपनी स्ट्रांग है, उनके लोग अच्छे हैं, वो संभाल सकते हैं अपने आप को। <clears throat> क्योंकि इकोनॉमी का क्या, कभी ऊपर जाएगी कभी नीचे आएगी, लेकिन अगर कंपनी स्ट्रांग है और बैलेंस शीट स्ट्रांग है तो वो कंपनी अच्छे टाइम पे तो अच्छा करेगी और बुरे टाइम पे और अच्छा करेगी, लेकिन हर टाइम पे उसका मार्केट में भाव ऊपर नहीं जाएगा। तो हम हमारे इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर के जैसे इन्वेस्ट करते हैं, हम हमारे इन्वेस्टमेंट मार्केट के बेसिस पे नहीं इन्वेस्ट करते। तो बहुत टाइम ये होता है हमारा फंड और मार्केट में बहुत डाइवर्जेंस आ जाता है, क्योंकि मार्केट में कुछ स्टॉक्स चल रहे हैं, लेकिन अगर वो स्टॉक्स हम नहीं पसंद करते, हम नहीं खरीदेंगे क्योंकि हमको नहीं चाहिए वैसा। हम हमारे स्टॉक्स रखेंगे, हम उसमें रिसर्च करें, और हमसे गलती भी हुई तो वो स्टॉक बेच के कोई और अच्छा स्टॉक खरीदेंगे। तो ये हमारा मानना है। इसीलिए आपने जो हमसे पूछा कि हम सेक्टर नहीं प्रेडिक्ट करते, हम ये नहीं करते, क्योंकि हम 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 कोई वैल्यू ऐड नहीं कर सकते वहाँ पे। तो हम हमारा पूरा एनर्जी फोकस करते हैं कंपनी स्टडी करने में, कंपनी के लोग स्टडी करने में, कंपनी का वैल्यूएशन स्टडी करने में। ये तीन चीज़ें हमको समझ में आ जाती है। तो जब जब वो भाव अच्छा होता है हम खरीदते, और जब भाव बहुत ज़्यादा होता है हम बेच डालते हैं। तो this is how we approach the whole thing. अब अब आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं, हर कंपनी हर टाइम पे अच्छा नहीं कर सकती। कभी-कभी कुछ प्रॉब्लम होती है, डिमांड गिर जाता है, कुछ और प्रॉब्लम, कंपटीशन बढ़ जाता है, तो उसका स्टॉक प्राइस गिर जाता है। तो ऐसे टाइम पे क्या हम बेच दें या हम खरीद लें, और ये डिसीजन हम लेते हैं। तो इस तरीके से हम इन्वेस्ट करते हैं। तो हमारा इन्वेस्टमेंट के जो रिटर्न्स आते हैं ये दो तरीके से आपको देखना पड़ेगा। एक तो इसका टाइम फ्रेम लंबा रहेगा, तो अगर किसी को लगता मार्केट आज बीस हज़ार, अठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार होने वाला छः महीने में, तो हमारे हमारे पास मत आइए, क्योंकि <coughs> सॉरी क्योंकि शायद हमारा एन उतना मूव नहीं करेगा। बट हाँ, अगर आपको लगता है कि आपको लो रिस्क फंड चाहिए जिसमें कंपनी स्ट्रांग रहे, अच्छे टाइम बुरे टाइम में रीजनेबल रिटर्न दे, रीज मैं वापस बोल रहा हूँ, we do not run the fund to be number one, we run the fund to give you the returns for the risk we have taken. हम कम रिस्क लेते हैं, कंसिस्टेंटली हम डिसेंट रिटर्न्स देते हैं। हम ज़्यादा रिस्क लेके ज़्यादा रिटर्न देने की कोशिश भी नहीं करते, और हम सबको यही बोलते हैं। तो इस सिलसिले में अगर आप हमारे स्टॉक्स देखेंगे तो हमारे फैक्ट शीट में लिखे हुए जो भी हमारे टॉप थ्री फोर स्टॉक्स हैं, वही स्टॉक्स हम बुलिश हैं। वो स्टॉक्स में जो भी स्टॉक्स थोड़ा डिमांड स्लो डाउन फेस कर रहे हैं, जैसा हीरो मोटर आज मोटरसाइकिल नहीं बिक रही है, या श्री सीमेंट के वॉल्यूम्स गिर रहे हैं, तो इस टाइम पे हम जाके उन कंपनियों से पूछते हैं भाई आप क्या कर रहे हो अपना मार्केट शेयर बचाने के लिए। See end of the day market share important होता है कि जब ग्रोथ आएगी उतने मार्केट आपको मार्केट शेयर मिल जाए। तो सब लोग अभी भी कोशिश कर रहे हैं अपना मार्केट शेयर जितना हो सके उतना बचाए, और वैल्यूएशन सस्ते हैं, तो हमारे लिए ये सब स्टॉक्स जो है हमारे पास ठीक ठाक है। हाँ, बट इंक्रीमेंटली हमको लगता है कि जो कंपनीज एक्सपोर्ट कर रही है वो थोड़ा अच्छा करेगी than those companies who are doing domestic. क्यों? क्योंकि हमने आपको बताया कि अभी आपने जैसा बोला political instability, economy slow down कर रही है, लेकिन दुनिया में सब चीज़ अच्छी कर रही है, तो थोड़ा बहुत वो एलोकेशन हम शिफ्ट कर रहे हैं।
Thank you very much. एक बड़ी लंबी कश्मकश के बाद आज की बात हम समाप्त करते हैं। हुज़ैफा जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एनजे के सभी पार्टनर्स ये थे Huzaifa Husain ji, head equities Pine Bridge Investment. आपका और सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दोस्त निखिल मद्रासी और जयेश कंसारा को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।